आयताकार हो गई। होती है वृत्ताकार भूमि, बिल्कुल गोल। ये भूमि अच्छी होती है। किसी किसी शास्त्र में बोला गया है कि ये भूमि अच्छी है, किसी किसी का मतलब यह है कि एक नहीं दो तीन जगह बोला गया है, और किसी किसी में बोला गया है कि ये भूमि अच्छी नहीं है। मेरा जो पर्सनल ऑब्जर्वेशन है वो ये है कि इस ये भूमि ठीक होती है, अच्छी होती है। इस भूमि पर रहने वाले लोग महत्वाकांक्षी नहीं होते, एक दूसरे के संबंध पे ज्यादा ध्यान देते हैं, संबंध वाले लोग होते हैं, संबंध पे ज्यादा ध्यान देते हैं। यहां पर रहने वाले लोग ज्यादा महत्वाकांक्षी नहीं होते। इस वजह से महत्वाकांक्षा आपके जीवन, सांसारिक जीवन में महत्वाकांक्षा का होना बहुत ज्यादा जरूरी है, और जितना जीवन जरूरी है उतना ही महत्वाकांक्षा का होना जरूरी है। महत्वाकांक्षी नहीं होंगे, आकांक्षा में महत्ता नहीं होगी कुछ, तो आप आगे कहां बढ़ेंगे? अगर सांसारिक लाइफ में जीते हैं तो, और नहीं जीते हैं, अगर स्पिरिचुअल लाइफ में भी जीते हैं तो भी आपको फिर तो परम महत्वाकांक्षी है, वो तो सीधे सृष्टिकर्ता को ही बुलाना चाह रहा है, वो और भी ज्यादा महत्वाकांक्षी हो गया। ये होती है, ये भूमि अच्छी होती है, मगर ये ज्यादा बढ़ने नहीं देती, ये उतने में ही बांधे रखती है। सूपाकार भूमि, सूपाकार भूमि है, इसमें तीन तरह की भूमि है। जो सूपाकार भूमि है उसमें तीन तरह की है। सूप एक वस्तु को बोलते हैं जिससे अनाज को साफ किया जाता है। सूप एक वस्तु होती है, वो सूप के आकार की ये भूमि होती है। इसमें ये यहां से ज्यादा चौड़ी हो जाती है, नजदीक से ज्यादा चौड़ी हो जाती है, ज्यादा बड़ी भूमि नहीं होती है। ये ये भूमि अच्छी नहीं होती, ये भ्रम फैलाती है ये भूमि। इसी में एक भूमि है, आपने देखा होगा इसमें। अब चलिए थोड़ी लंबी, ये ये भी सूपाकार है ये, मगर ये सिंहमुखी भूमि कहते हैं इसको। सूपाकार उतने में ही फैल जाती है, थोड़ी दूरी में फैल जाती है, ये लंबी दूरी में फैलती है। इसको सिंह, ये मुख इसका ये है, सिंहमुखी भूमि कहते हैं। और इसी में एक भूमि है जो पीछे से बड़ी और आगे से छोटी होती जाती है। ये और ये ये दोनों ही भूमि खंड अच्छे नहीं हैं, मगर व्यापार के लिए ये भूमि बहुत अच्छा माना गया है, माना गया है और होता भी है। और ये भूमि गृह के लिए, रेजिडेंस के लिए बहुत अच्छी मानी गई है और होती भी है। अब यहां पर मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर आपके हाथ में ये पड़ जाए, जहां पर हमने सोलह दिशाओं वाली चीजें की हैं, जिसके हाथ में पड़ जाए वो सीधे ही कहेंगे इसके तो ये जोन, ये जोन, सारे जोन कटे हुए हैं और ये तो गया। जबकि व्यापार में ये भूमि फल जाएगी। अगर कोई दुकान करे या कुछ ऐसा करे, सिंहमुखी भूमि फल जाएगी, सीधी फलती है। दसियों उदाहरण, आपके पास कोई एक उदाहरण हो तो आप बता दीजिएगा, मेरे पास दसियों उदाहरण है, ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं। <clears throat> इसी तरह से गौमुखी भूमि, ये तो सिंहमुखी हो गई, ये हो गई गौमुखी भूमि, ये वाली। ये सूपाकार, ये अच्छी नहीं होती है, ये अच्छी नहीं होती। ये ठीक है व्यापार के लिए, ये ठीक है रेजिडेंस के लिए, घर बनाने के लिए। सूपाकार भूमि हो गई। अष्टकोणीय भूमि, ये कोण है, ये कोण है, ये ये ये, अष्टभुजा ले लो, अष्टकोणीय ले लो। ये आठ कोण वाली, आठ भुजाओं वाली जो भूमि होती है, ये शास्त्रों में बोला गया है अच्छी होती है। आठ भुजाओं वाली भूमि मुझे एक आध कोई दिखी या नहीं दिखी, मेरा इस पे पर्सनल एक्सपीरियंस नहीं है। ये भूमि शास्त्रों में अच्छी बताई गई है। अगर आप लोगों को दिखे या आप लोगों में से किसी को दिखी हो ये भूमि तो मुझे आप बताइए। अब ऐसी भूमि कम ही दिखती है, ये ठीक होती है। अच्छी और बुरी को आप देख लीजिए कौन कौन सी कैसी भूमि होती है। इसके बाद है धनुष के आकार की भूमि होती है, ये अच्छी नहीं होती। बाल्टी के आकार की भूमि होती है, ये अच्छी नहीं होती। षटकोणीय भूमि होती है, मृदंग के आकार की, ये भूमि आपको देखने में मिलेगी। ये जो धनुष के आकार की होती है ना, इसको द्विकोणीय भूमि बोलते हैं, दो कोण होते हैं इसके। इस आकार की भूमि ठीक नहीं होती है, ये झगड़ालू भूमि होती है। जहां भी जिस जो कोई इसमें रह रहा होता है वो झगड़ालू प्रवृत्ति का होता है, उसके सामाजिक रिलेशन बेकार होते हैं, घर वाले रिलेशन बेकार होते हैं, ओवरऑल उसका जीवन ठीक नहीं होता। षटकोणीय भूमि होती है छह भुजाओं वाली, छह भुजाओं वाली एक भूमि होती है ऐसी, दो कोण बने हुए होते हैं, फिर बीच में ऐसे और ये बन गए। ये जो छह भुजाओं वाली भूमि होती है ये अच्छी होती है ऐसी, ये तो गुड है। एक ये होती है एक दो तीन चार पांच छह, ये अच्छी नहीं होती। छह भुजाओं वाली ये जो होती है ना भूमि, ये छह भुजाओं जो दो, दो दोनों तरफ जहां पर त्रिकोण होते हैं दोनों साइड में, वो वाली भूमि तो ठीक होती है, ये वाली भूमि अच्छी नहीं होती। इसमें बुरा प्रभाव क्या होता है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर ज्यादा होता है। वैसे तो भूमि ठीक होती है मगर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर पूरे फैमिली में होता है, एक आदमी नहीं पूरी फैमिली में होता है। हाँ, ये भूमि आएगी आपके पास कैप्सूल के आकार की भूमि, जो इधर की है और इधर की है, इसको कैप्सूल के आकार की भूमि बोलते हैं। ये भी भूमि अच्छी नहीं होती है। जो आपको बीच में सपाट दिखे, इधर से भी ऐसे दिखे और इधर से भी ऐसे दिखे, कोना नहीं दिखे, वो भूमि अच्छी नहीं होती है। यहीं पर एक ये भूमि होती है, ये भी अच्छी नहीं होती। जहां पर कैप्सूल ना हो, एक तरफ तो कैप्सूल हो और एक तरफ दीवार पड़ी हुई हो, ये भी भूमि अच्छी नहीं होती। पंचमुखी भूमि है, पंचभुज वाली, एक ये दीवार है, ये दीवार है, ऐसे है, ऐसे गया और ऐसे गया, ये भूमि अच्छी नहीं होती। पंचभुज वाली कुछ भूमि, जैसे षटभुज वाली ये वाली भूमि थी, ये अच्छी हो रही थी ये भूमि। इसी तरह से पंचभुज वाली कुछ भूमि ठीक होती है, सभी भूमि अच्छी नहीं होती। ये भूमि पंचभुज वाली गलत होती। त्रिकोण वाली भूमि ये ये इतनी हीट एनर्जी, फायर एनर्जी पैदा करती है, नींद ना हो पाने की वजह से या मानसिक संतुलन ठीक से ना रह पाने की वजह से ये लोग लड़ते झगड़ते, आपस में प्रेम से नहीं रह पाते, और प्रेम से नहीं रह पाए तो आगे किसी चीज का और महत्व ज्यादा है नहीं। ये भूमि कहीं कहीं पर अच्छी मानी जाती है जिनको हीट एनर्जी की जरूरत है। अगर फैक्ट्री हो जहां पर सुस्त काम चल रहा हो और आपको काम वहां पर बढ़ाना हो तो आप भूमि के आकार को ऐसा शेप दे दो किसी तरह से, वहां काम बढ़ जाता है। ये पिरामिड के आकार की होगी ना, त्रिकोण वाली भूमि कहते हैं। वैसे ओवरऑल ये भूमि अच्छी होती नहीं है, क्योंकि कितना आपको देना है, कितने दिनों तक, इसमें कोई ऐसा नाप तोल तो है नहीं कि आप नाप तोल करके देंगे, कितने दिनों तक आपको देना है, कितने समय तक रखना है। हो सकता है लेबर आपकी भाग ही जाए ज्यादा अशांत होके, ये आपस में लड़ने लगे। ये ओवरऑल भूमि अच्छी नहीं होती, मगर ये टेक्निकल है, टेक्निक है, ये भूमि अच्छी बनाई जा सकती है। एक है H आकार की भूमि, ये भूमि अच्छी नहीं होती। ये भूमि मैं बता क्यों रहा आपको, ऐसी तो आपने भूमि कभी देखी नहीं होगी। ऐसी भूमि होती है, कहां पर होती है आप देखिए, ये दो मॉल बने हुए हैं या दो फ्लैट्स बने हुए हैं, बिल्डिंग्स बने हुए हैं, दो, एक ही मालिक का है, उसने बीच में रास्ता बना दिया यहां पर ऐसे। अब ये ओवरऑल रहने वाले लोग जो है ना परेशान हो जाएंगे केवल इन दोनों को मिलाने से। कुछ नहीं किया vastu में उसने, कुछ कहीं पर कुछ ना करे, केवल ये दो फ्लैट्स ऐसे बने हुए हैं, लंबी लंबी बिल्डिंग बनी हुई है और इन दोनों को ऐसे मिला दे। यह है H आकार की भूमि। ये आपको देखने में मिल सकती है आजकल, वहां पर जहां पर मिले ना तो उस मालिक को आप मना कर दीजिए कि ये दोनों को जोड़ो मत, नहीं तो खराब हो जाएगा मामला। इसके बाद मंदिर आकार की भूमि आपको ज्यादातर दिखती नहीं होगी, बता देता हूं मैं।
ऐसी भूमि आपको कम दिखेगी। इस टाइप की भूमि अगर दिखे या इससे मिलती जुलती भी दिखे, ये त्रिकोण ना होके ये यहां पर ऐसे भी हो जाए ऐसे, या भूमि यहां से कटी भी हो, इसको भूमि यहां से कट के और ऐसे हो जाए, ज्यादा ना हो कम भी हो, तो इसमें दो तरह के दोष पाए जाते हैं। एक तो अर्ध चंद्राकार हो गया ये, उसके दोष पाए गए इसमें, और एक ये मंदिर के आकार की भूमि हो गई, ऐसे मंदिर के आकार की भूमि हो गई। मंदिर के आकार की भूमि में दोष नहीं है, यहां रहने वाले लोग स्पिरिचुअल इतने होते हैं कि वो घर पे ध्यान नहीं देते, आते आते किसी टाइम में घर छोड़ के चले भी जाते हैं स्पिरिचुअल होने की वजह से। स्पिरिचुअल भी रह नहीं पाते, ये मानसिक तौर पे स्पिरिचुअल रह नहीं पाते। ये सबकॉन्शियस माइंड उनका फोर्स करता है स्पिरिचुअलिज्म में, क्योंकि वो ऐसी जगह पे रह रहे होते हैं। जब वो छोड़ के चले जाते हैं तो फिर स्पिरिचुअलिटी से भी हट जाते हैं वो, क्योंकि वो खुद होते नहीं, उनका सबकॉन्शियस माइंड फोर्स करके कराया होता है। एक टी आकार की भूमि होती है, वो भी अच्छी नहीं होती। ये टी आकार की भूमि है, ये भी अच्छी नहीं होती। एक पंखनुमा भूमि होती है, इस टाइप की भूमि आपको मिलेगी नहीं। अर्धचंद्राकार मैंने बता ही दिया, मूसलाकार आपको बता ही दिया। ये जो है ना, इसको मूसलाकार बोलते हैं। ये जो भूमि होती है ये मूसलाकार है, इसी को ऐसे कर देते हो तो ये कैप्सूल के आकार की भूमि है। दोनों ही भूमि अच्छी नहीं होती। अंडाकार भूमि अच्छी नहीं होती है। कई मॉल आप देखेंगे अंडाकार मॉल और नहीं चल रहे होते हैं। अगर कोई चले तो आप मुझे दिखा दीजिएगा। शास्त्रों में यही दिया हुआ है और दो चार जगह मैंने देखा है। अब इतने भूमि तो आयताकार ही दिखते हैं, जितनी भूमि होती है ना अधिकतर भूमि आयताकार दिखती है, और आयताकार में ही आपको आयताकार में ही दोष पाए जाते हैं बहुत सारे। ये भूमि तो विरले मिल जाए, मगर भूमि का ज्ञान तो होना जरूरी है ना। ये भी भूमि ठीक नहीं होती। एक पंचभुजाकार ऐसे भी है, अच्छा ये मैं बता चुका हूं आपको, ये पंचभुजाकार इस टाइप की भूमि बहुत ही खराब होती है। मेरे एक्सपीरियंस में दो फैक्ट्री है मेरे पास, मेरे अप, अपनी नहीं क्लाइंट के, तो ये इसी टाइप की भूमि है। जब से लिया उनका पर्सनल वर्क भी खराब हो गया, ये तो खराब हुआ ही, उनका ये भी खराब हो गया। इसकी रेमेडी फिर हमने करी, इसको काट पीट के जैसे करते हैं जिस हिसाब से वो तो, और उसके बाद भी वहां पर बहुत सारा वर्क हुआ, फिर जाके उनका काम सुदृढ़ होने लगा, लाइन पे आना शुरू हुआ है। भूमि के प्रकार इतने ही हुए। भूमि के प्रकार आप याद रखिए, भूमि के प्रकार जो है ना वो आयताकार भूमि पे जाइए, जितने भी भूमि के प्रकार देखते हैं उसमें रेशियो देखिए, वन पॉइंट वन का रेशियो हो, ये तो स्क्वायर हो गया। Ratio one point one point two five, one ratio one point two five, one ratio one point five, ये दूसरा हो गया, one ratio one point seven five, ये तीसरा रेशियो हो गया, one ratio one point one ratio two और वन रेशियो थ्री। ये जो पांच रेशियो है, एक रेशियो है गोल्डन रेशियो। गोल्डन रेशियो के लिए एक सॉफ्टवेयर मैंने आपको बता ही दिया, वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करिए और वहां से आप लेना शुरू करिए, वो उसमें बहुत अच्छा आएगा। इसके बाद हम पद कितने होते हैं, मकान कितने पद में बनाया जाता है, महल कितने पद में बनाया जाता है, झोपड़ी कितने पद में बनाया जाता है और मंदिर मंदिर को कितने पद में बनाना चाहिए। सबको ऐसे इक्यासी के पद में नहीं बना दिया जाता है और किस हिसाब से उसको लेना चाहिए इसको हम देखेंगे। vaidic vastu इस हिसाब से आपका चलता रहेगा कुछ समय तक। इसको चलने के बाद फिर जो अपडेट हुआ vaidic vastu सोलह दिशाओं में पंचतत्व के बाद हम वो लेंगे, उसके बाद हम देवता कवर करेंगे। vastu आपका पूरा कर दूंगा मैं। चलिए, अब मेरा आप पर्सनल एक सजेशन समझ लो या मेरी विनती समझ लो, रिक्वेस्ट समझ लो, जो भी समझना है वो समझ लो। मेडिटेशन से जुड़े रहिए, मेडिटेशन डेली करिए। मेडिटेशन से वैसे आपका जीवन ही खिल जाएगा। कह मैं इसलिए रहा हूं क्योंकि शांति जो आपको मिलेगी उसमें मेरी भी भागीदारी होगी थोड़ी सी। कहीं से कहीं ना कहीं से मैं आपका रूप हूं और आप मेरे रूप हैं, अलग तो कोई कहीं से है नहीं। इस अस्तित्व में एक पेड़ लगाया मैंने या एक व्यक्ति को शांत किया, कुछ बहुत अच्छा काम किया मैंने, मैंने बहुत दान पुण्य कर दिया या एक व्यक्ति को शांत बनाया, ये इन सब से बहुत बड़ा होता है।